अशोक खेमका की जवाबी रिपोर्ट कहा सूनिया गांधी के दामाद रोबर्ट वाडरा ने क्या फर्जी वाड़ा और क्या इमानदार अधिकारी सरकार और राजनेताओं पर पड़ रहे भारी सूनिया गांधी के दामाद रोबर्ट वाडरा के कथित फर्जी जमीन सौद्य का भूत उनका पीछा छोड़ने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि उनके पीछे जो व्यक्ति है वो है एक इमानदार आई एस ऑफिसर डॉक्टर असोख खेम का उन्होंने हरियान सरकार को अपनी रिपोर्ट सौपी है और रिपोर्ट में उन्होंने जो बात कही है और साफ जिन चीजों को की सिखोपुर गाउन में तीन दसमला पांच तीन एकर लगभक साय तीन एकर से जादे भूमी सौदा मामले में जो रिपोर्ट दिया गया सौदे के लिए रावर्ट बदरा ने फरजी दस्तावेजों का इस्तेमाल किया रिपोर्ट में ये भी कहा है कि सौदे के लिए सेल डिड में चेक लगाया था वो भी फरजी था और ये तमाम जब रिपोर्ट आने के बाद अब सवाल है कि क्या इस पे हर्याना की सरकार रिपोर्ट को डस्ट बिन में फेक देगी या इस पे चान बिन इमानदार तरीके से करवा के उस पर कोई कारवाई करेगी या एक बार फिर जो तरप्रदेश में जिस सरकार का रुख है दुरगा शक्ति नागपाल को लेके वो रुख हड्यानत सरकार आगे बढ़ाएगी सबसे पहले पुस्पेंद्र इस रिपोर्ट को देखें अगर और कॉंग्रेस के बयान क को देखें कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता है मीम अफजल साहर उन्होंने इस बाबत क्या बयान दिये हैं वो पहले दिखाता हूं फिर आप से मैं आपकी प्रतिक्रिया लेता हूं अशोक खेमका जी के बारे में जो मैं कहूंगा अभी जो कुछ उनका आया है जो सुबह मैं टीवी पर देख रहा हूं मैंने अभी भर्याना गौर्मन्ट से बात करके हम कोशिश कर रहे हैं कि सारे डॉकुमेंट सब चीज़े हमारे पास अविलबूल हों उसकी बुनियाद पर हम कोई मजबूत बात कह सके हैं सरे देस्त माई कह सकता हूं कि अशोक खेमका कुछ सियासी पार्टियों के हाथ में हे खेल रहे हैं और वह सरविसरोल को फॉलो नहीं कर रहे हैं उन्होंने कहा कि कुछ राजनितिक दलों के हाथ में खेल रहे हैं और सर्विस रूल को फॉलो नहीं कर रहे हैं आप से कुछ दिन पहले सोनी है गांदी नेमान महान सिंग को पत्र लिखके दुर्गा शक्ति नागपाल के मसले पे काता कि आप देखें जरा उनके साथ जाए च पार्टी रॉबर्ट वाडरा के बचाओ में या उनको उनके बारे में तरक देने के लिए कॉंग्रेस पार्टी किस शकल में है कॉंग्रेस पार्टी की इस पूरे मामले में क्या लोक असिस्टन्टी है रॉबर्ट वाडरा कॉंग्रेस के मेंबर नहीं है को रॉबर्ट वा प्रवक्ता जी ने नहीं बताई है कि वो खेम्खा जी जो हैं वो कुछ पार्टियों के हाथों में खेल रहे हैं तो खेमखा इस देश की सर्विस रूल के तहर सर्विस कर रहे हैं और अगर हर्याना सरकार को लगता है कि नियम के खिलाफ जाकर के कुछ राजनितिक एजंडे के साथ करें तो उनको सस्पेंड करें आप सस्पेंड भी नहीं करेंगे आज आप एक नया शगूफा जब उन्होंने ये खुलासा किया था तब आपने ये बात नहीं कही ती तो अब आपको ये सूट करता है कि वो राजनितिक पार्टियों के हाथ में खेल रहे हैं क्योंकि अपसे कुछ महीने चंद दिन पहले सोनिया गांदी ने जिस तरीके से उत्तर प्रदेश की एक आई इस अफसर दुरगा शक्ती के बारे में प्रदान मंतरी को चिठी लिखी कि आप किसी भी तरीके से इस अफसर के साथ में कोई ना इनसाफ ही न हो तो अब आपको लगा क्या किते हैं ये दुबारा से मामलाग शुरू हो गया और 105 पेज की जो रिपोर्ट उन्हों ने जमा क देखिए इसको तीन तरह से हम पो देखना परेगा पहला तो है कि हम सब जानते हैं कि जो हरियाना सरकार ने पहले ही क्लिंचे दे दिया है रोबर्ट बार्डर को कि उस सौधे में कुछ भी गरवरी नहीं था खेमका की रिपोर्ट जो थी वो गलत रिपोर्ट थी उसमें सा प्रदेश के अखिलेश सरकार ने भले 42 और 47 मिनट में कर दिया लेकिन हरियाना सरकार ने थोरी बुद्धी लगा करके कि समीती बना करके इस ब्यूरो क्रेट को नाजाय गलत तरीके से रिपोर्ट देने वाला साबित करके हम इसको सजा दें जो मूल उदेश उसमीती खाता है कि ये कैसे गलत है और बाहर आके उसने बयान दे दिया है कि मैंने जो म्यूटेशन रद किया था उसका परतुरत अमल हो अगर किसी को जरूरत हो तो कोट में जाना चाहिए मैंने समीती मेरे बारे में जो फैसला करे वो करे लेकिन मैं चुकि एक संबिधान के तहट प्रदत अधिकार जो हमारा है उसके तहट हमने रद किया था जाए लेकिन तीसरा पहलू जो इस समय जिस पर आपने आरंभ में पडिचर्चा आरंभ की देखिए हमारा ये प्यारा देश जो भारत है जो दुनिया के लिए एक समय अनुपम था वो आज ऐसी भयानक अवस्था में पहुँच गया है जहां जो कोई भी व्यक्ति जो इमानदार है जो सत्य निष्ठ है अपनी सत्य निष्ठा और इमानदारी के परती संकल्पित है कि हमको ये ही करना है जो चाहता है कि हमेशा हम नियमों कानूनों की परीधी में रहकर ही काम करें वो पूरी विवस्था चलाने वालों के लिए चाहे वो परत्यक्ष तोर पर चलाते हों चाहे परोक्ष तोर पर प्रभावित करते हों उनके लिए वो टॉक्सिक एलिमेंट बिजातीय दरब्य हो जाता है जैसे मेरे शरीर में कोई toxic element बिजातीय दरब्य घुस जाये तो मैं बिमार पर जाता हूँ भयाना और डॉक्टर से इलाज कराना परता है भारत में उल्टे स्थिती है जो सुद्धता है स्वच्छता है वो बेवस्ता चलाने वालों के लिए toxic element ह करके उसको बिमारी माना जाता है और उसको साफ करने के लिए उसी तरह तरह ही माम करते हैं जैसे मैं बिमार पर जाओं तो मेरे मित्र के नाते आप और पुस्पेंदर जी तरह ही माम करेंगे कि इनको अस्पताल ले चलो तो किसी भी देश में जहां सच्चाई, इमांदारी सत्य निश्ठा नियम और कानून ब्यवस्था चलाने वालों के लिए अगर वो बिमारी है टॉक्सिक एलिमेंट है तो किसी देश के पतन का इससे बड़ा प्रमान क्या हो सकता है इसलिए हमारा देश ऐसी भयावा अवस्था में पहुंच गया है जहां रक्षक भक्षक बने ह हुए है जहां जिनको रक्षा करनी है और जो उनके सामने दूसरे को रक्षा का अधिकार दिया है उसका भी भक्षन करने के लिए तयार है तो यह इसका जो तीसरा पहलू है ज्यादा महत्पुर्ण है और उसे पर हमको ज्यादा केंद्रित करना परना करया क्योंकि हमारे द करता है बिलकुल सहमत हुआ अफदेश जी की बातों से लेकिन इसमें जो आपने जो में मुद्दा है में मुद्दा है कि आखिर एक्जीक्यूटिव और पॉलिटीशन्स में सब्ता में पॉलिटिकल पावर इसके अंदर जगड़ा क्यों है जगड़ा किस बात का है जगड़ा הב스트 है जब आप यहाँ है यह धिय जिझा, मैं बताना चाहरा हूँ कि जो सब्तासीन लोग है हमारी संसद है या हमारी विधान सबा है, जो हैं वो लेजिसलेचर हैं वहाँ पर एक्जीक्यूटेव अगर उनको असिस्ट करती है और वो जो एक घालमाल हो गया है बहुत वर्षों से चला रहा है यह घालमाल इस पर अगर कोई आफीसर आकर उसके अलग लाइन लेता है तो यह जो इतने वर्षों से पानी तलाब का एक जंक खा रहा है उसमें हलजुल होगी ही होगी और जो अफीसर उस लाइन को जो अपनी पावर को अपने अधिकार को इमानदारी से लागू करते हैं जन हित में या देश हित में उनको यह जो करप्ट लीडर्शिप यहां पर पनप्ती जा रही है उनको रास नहीं आ रही है यह सर्फ करप्ट लीडर्शिप में अगर आप इसको देखें जो लोग राजनिती में भी इमानदार हैं उनको भी पार्टियां डेजस्ट नहीं कर पा रही हैं यहां तक से इतनी पार बात कहरे हैं इसलिए सहमत नहीं हूँ कि आप यहां की जो पार्टियां है वो दरसल हा हाई कमांड तौरा डेरेक्टिड हैं स्वाल यह है कि जो है का है किमांड जो कल्चर है उसमें इमांदारों की पोच्छ नहीं है जब तक वो जब तक वो चमचा गिरी नहीं करेंगे जब तक वो और यही इस्तिति जो है आज जो आपने अभी मुद्दा उठाया है यह उसम सिंग का मामला आया था आपने एक सन इन लौ के कारण बी सी सी आई जो परधान है उनको कितना बड़ा कटगरे में खड़ा किया तो आज देश का राज चलाने वाली पार्टी की सर्वच नेता यूपी ए की अध्यक्षा उनके जो सन इन लौ हैं वो कटगरे में हैं और अशो देश के नामी गिरामी सबसे पावरफुल परिवार है सबसे जादा रेस्पेक्टेट सबसे जादा जो कहें पावरफुल फैमिली के दामाद होने के कारण भी उनको क्या एक पहलू ये भी है कि उनको कोई भी अधिकारी जिनको पब्लिसिटी चाहिए वो ये काम कर रहे है एक इसका दूसरा पहलू है तीसरा पहलू है कि किसी और ने चाहे वो रॉबर्ट बदरा ने किया या नहीं किया रॉबर्ट बदरा के नाम पे अपने आपको उस परिवार के करीव लाने के लिए किसी ने क्या ये काम किया तीसरा है कि क्या रॉबर्ट बदरा और कॉंग्रेस पार्टी और कॉंडिस सरकार क्या उसमें मिली भगत से ये काम हुआ ति तीन अलग अलग पहलू है इसको भी नेजर अंदाज नहीं कह जा सकता है बार्टी राजनीती में अबदेश भाई ने बहुत सारी बातें कहीं हैं उसमें आप ये बात जरूर मानें कि आप ये कहें कि पवन बंसल ने रिश्वत नहीं ली और पवन बंसल शामिल नहीं थे उनको पता नहीं था सी बी आई ने भी उनको क्लीन चिट दे दी लेकिन उनक लिए पावर्फुल फैमली फस्ट फैमली के दमाद है ये एक विशह हो सकता है यहोंगों की मजबूरी है और यहोंगों की उपर एक लायबिल्टी है कि उनको मानना है पुषपेंद्र भाई नहीं बात कही उसी में जोड़ रहा हूँ आपके भांजे होंगे बतीजे होंगे उनको कोई आके दिशोत नहीं दे देता उनको क्रोड़ो रुपया नहीं दे देता कही नहीं बात कह रहा हूँ अगर आप इस बात को देखें कि रॉबर्ट वडेरा इस देश के अंदर अगर सोनिया गांदी के दमात ना होते तो यह तमाम सारी चीजें मेरा कहने का मतलब है इस तरह के यह पहला सोदा नहीं है हर्याना के लैंड डील मगर पूरे हर्याना में आप नवैडा में जाएंगे या गुरगाओं में जाएंगे या फिर फैरदाबाद में जाएंगे इस तरह के तमाम गाओं में सोदों हुए हैं तमाम तरह के सोदों म इस तरह की लेंदे नहरा फेड़ी अगर आप जांच करें तो होगा रॉबर्ट बधरा का मसला इसलिए महत्पूर्ण हो जाता है कि वो सुनिया गांधी के दमाद है यह पहलू है उसको आप दरख दिया है आप इस बात को नहीं कहीं नजर अंदास कर सकते कि यह तमाम सारी च दमाद इस काम को कर रए हैं तो इस पूरी कांग्रेस पार्टि में खासरों से हरयाना में जो उनकी सरकार है जहां वो दस्तक देते हैं दस जनपत पे हर हफ्ते जाकरे उन में से किसी में यह हिमत नहीं थी कि सोनिया गांधी से जाकर को लेना चाते हैं क запис इस जारी लिक दे करें देलेdiे, लेकिन ये माना जा राहा है, भारतीय राजनेती इस तरीके की हो गई है, लेहाधा इस पर हमें पूछना ही नहीं है, बताना ही नहीं है, हमें सुतहि कर देना है, तो बात यह है कि अगर उनके बारे में बढ़रा होने की वज़े से सुनिया कि दमाद होने की वैसे कुछ लोग आरोप लगा रहे हैं, कुछ बातें हाइलाइट और सेंसेशन केरियेट कर रहे हैं, तो मैं कह रहा हूँ कि खेम खा तो इस सरकार के अंदर एक I.S. ऑफिसर हैं, उनके खिलाफ एक्षिन क्यों नहीं लिया जा रहा? आपका जो प्रस्न है, ये भी एक पहलू है क्या? कि नगार एगम ग्राम एवजना विभात के जो नियम है, उसको गलत किया गया है, जो सारे साथ करोड का इन होने खड़िदा और अंठाउन करोड में उसको तुरट DLF को दे दिया है, जो चेक विदिया कि हमने चेक पचास करोड से ज़्यादा मुनाफ़ा कमाया है, ये व आप कई बार जरा गीतों की पंक्ती को जो है अच्छा नहीं मानते हैं, लेकिन यहाँ इसे ही है, ये जो नेताओं का जो भोलापन है न, वो पुराना ये गाना है, भोलापन है मकारी है, नहीं सुनो नो, बरा हसीन है चेहरे का भोलापन इनका, मगर भरा हुआ है जहर से ब वह भर हुआ है फिर इसके में तीन अर्थ आपको बता रहा है. मेरी दिरिश्टी में है. कि क differenti हमारे हैं, था क्यिक्व? जिसका काम क्या था जन सेवा जिसका काम था समाज सेवा जिसका काम था कि कानून और वेवस्ता सब लोग सुरक्षित महसूस करते हुए अपनी भूमिका का निर्वहन करें वो केवल आज सत्ता वो केवल और केवल संपत्ति सक्ति और अपने लिए सम्मान अरजित का कारण बन आ रहा है कि हमको शक्ति, हमको संपत्ति और हमारे सम्मान के मामले में जो भी बाधा आ रहा है, वो चाहे ब्यूरोक्रेट हो, वो चाहे संघर्स करने वाला हो, वो चाहे न्यालय हो, उसको किनारे लगाओ, ये हमारे देश में होगा, दूसरी बात, कि अब इतनी भी गहरत नह करके इससे पैर खीचो जैसे यह दूरप्ता का देखिए बहुत आपा लोचना करते हैं लेकिन जैसे हुआ कि उन्होंने तीन प्लॉट जो है अपने बच्चों को दिया हला हुआ तो उसने वापस कर दिया इतने तो गहरत दिखाई ना आज इतनी गहरत नहीं है और उसके साम हम सीना ठोक के खरे हैं ये तो जाले बाहर से जो अहमद साह, हमदाली और अंग्रेज आये थे उनसे भी बड़े ये लुटे रे और बेशर्म हो गए और तीसरी बात कि जिसको भी भले उसका डाइरेक्ट लाव नहीं हो दिलिप जी लेकिन मीम अफजल हो सकते हैं कोई भी इस समय पॉलिटिक सी कैरियर हो गया हुआ है तो जिसको कैरियर देखना है ना जिसको अंदोलन नहीं देश नहीं वो सब खरे हो जाएंगे इसकी रक्षा के लिए और उसके बिरोध में भले उनको कोई लाव नहीं हो ये तीन पहलो इस समय हर अस्तर पर लागू हो रहा है वो के बल राजनीती का ही विशय नहीं है मैंने पहले ही कहा है एक महत्पुर्ण बात अवदेश जी ने कहा पुश्पिन धर्मानी जी कि जब ये बात अबुजागर है चीजें हैं कम से कम इस परिवार को सुनिया गांदी को कॉंग्रेस पार्टे को चलिए ये तमाम चीज सकता है कि ये सुनिया गांधी के तरफ से इस तरह का पहल हो सकता है या होना चाहिए देखें मैं आपको एक बाद बता हूँ कि अशोक खेमका जी को जो जानते हैं या उनकी वर्किंग जिन्हों ने देखी है उन्होंने किसी भी पद पर छे माह से अधिक एवरिज बता रह इसकी बात नहीं कर रहा है ये राज सत्ता जो है हर दल के निता सत्ता में रहे हैं इस दोरान किसी भी निता ने उनको अराम से पूरी टैनूर कहीं पर भी काम नहीं करने दिया है ये अपने आप में जो इमानदारी तो ये बड़ा सवाल जो हमारा है कि जो इमानदार आफि अधिकारी है वो राजनीता उसको भारी पर रहा है अच्छा बात कि विवस्था को परत्यक्ष और परोक्ष चलाने वाले शब्द का मैंने प्रयोग किया है कि केवल राजनीती और एक परिवार मत मिलिए जहां एक ठेकदार भी है वो परोक्ष तोर पर अगर वहां के नेता क प्रभावित कर रहा है तो वो ऐसे ऑफसर के खिलाब करा होना चाहेगा हमारे देश उपर से नीचे बढ़वाद गुलिष्टा करने को बस एक ही उल्लू काफी है हर साख पे उल्लू बैठा है अंजाम एक गुलिष्टा क्या हो गया नीचे से उपर तक है दस जनपत में ब लिखा इतनी ज्यादा बेशरमी हो गई है जो आगे देखिए यह जो खेमकाजी वाला मामला है खेमकावाला मामला जो है उस्में सीधा सीधा उन्हों ने अपनी रिपोर्ट में ही नहीं लिखा है आप गरुदम की पहले जो छोटे रिपोर्ट आई थी उसमें उन्नों की अंदर जो land deal हुई है वो land deal उसकी जो transaction हुई है monetary transaction वो bank से कहीं पैसा निकला ही नहीं चेक दिखाया गया और चेक वो वैसे को वैसे ही पड़ा है यह कितना बड़ा fraud है आप अपने आप में अगर इसको देखें अरे उपर उपर ही पी जाते हैं जो पीने जीने वाले हैं कहते ऐसे ही जीते हैं जो जीने वाले हैं तो जानकी उलोव सास्त्री ने पहले ही लिख दिया है धर्मानी जी एक छोटा सा ब्रेक लेना पड़ेगा ब्रेक के रहे हैं और खामियाज आईए इमानदारा जीकारी उठाते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद